जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं OROP यानी OneRankOnePension का जो सेकंड रिवीजन होना है उसके ऊपर लेटेस्ट अपडेट लेकर आया हूं। और जैसा कि आप सभी जानते हो, OROP Revision के समय सीमा खत्म होने में मात्र दो दिन का समय बचा है और ऐसे में ये मुद्दा अब रक्षा मंत्री और तीन सेना प्रमुखों के बीच पहुंचा है। इसकी क्या है पूरी सच्चाई ये मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले सैनिक वेलफेयर परिवार के जो शुभ चिंतक हैं, वेल विशर्स हैं, जिन्होंने Sainik Welfare News जो चैनल हैक हो गया था, यूट्यूब द्वारा जिसको टर्मिनेट कर दिया गया था, उसको बहाल करने में जो अपना सहयोग दिया है, जो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जितने भी हमारे यूट्यूब क्रिएटर्स हैं उन्होंने बढ़ चढ़ के हमारा सहयोग दिया। इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमारे युवा शक्ति के साथ साथ जो हमारे दिग्गज, जैसे देखिए उदय प्रकाश शाक्या जी, सतीश भारी जी, गुलाब सिंह जी जैसे दिग्गजों का हमारे साथ आशीर्वाद रहा। इन लोगों ने मुसीबत की घड़ी में इस मुहिम में बढ़ चढ़ के भाग लिया। और इतना ही नहीं दोस्तों, फेसबुक पर जो मुहिम चली, जितने लोगों ने सिर्फ Sainik Welfare News की मुहिम में बढ़ चढ़ के हिस्सा, हिस्सा लिया, इन सब का मैं तहे दिल से बार-बार शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद करता हूं। और दोस्तों, जो लोग मैं नहीं दिखा पाया, एड्रेस नहीं कर पाया, उन लोगों सब के लिए एक बार फिर तहे दिल से सबका बहुत-बहुत धन्यवाद। मैं सबका आभारी हूं। और अब चलते हैं दोस्तों आज की खबर के ऊपर, जो कि इस तरीके से है। तो दोस्तों अब आते हैं मुख्य खबर की तरफ, और मुख्य खबर ये है कि जो OROP का रिवीजन नहीं हुआ है, इस संदर्भ में इंडियन ex servicemen movement की तरफ से एक लेटर लिखा गया है 12 सितंबर को माननीय रक्षा मंत्री जी के लिए। और उस लेटर में जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं सब्जेक्ट, इन्होंने मेंशन किया है कि जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने 16 मार्च 2022 को जजमेंट दिया था, उसके हिसाब से OROP का रिवीजन अभी तक नहीं हुआ है। उसके बाद इन्होंने मेंशन किया है इसमें कि इतना समय गुजर जाने के बाद इस बीच में बहुत सारे हमारे जो दिग्गज पूर्व सैनिक हैं वो कई लोग हमारे बीच नहीं रहे, जा चुके हैं, लेकिन रिवीजन नहीं हुआ है। अब इनका कहना यह है कि 16 जून 2022 के बाद अब ये रिवाइज हो तो 8% इंटरेस्ट के साथ ये पूर्व सैनिकों के खाते में इसका एरियर क्रेडिट होना चाहिए। और इसकी कॉपी तीनों सेना प्रमुखों को दी है और उनसे अपील की है कि जॉइंटली आप तीनों मिलके इस इशू को टेकअप करें और जो ex servicemen, पेंशनर्स और उनके डिपेंडेंट्स का जो एरियर है उसको दिलाने में हेल्प करें। इस तरीके से इंडियन ex serviceman मूवमेंट की तरफ से माननीय रक्षा मंत्री जी को लेटर लिखा गया है और ये अपील की है, क्योंकि दोस्तों 15 सितंबर को जो तीन महीने का गवर्नमेंट की तरफ से टाइम मांगा गया था वो भी ख़त्म हो रहा है, अब मात्र दो दिन बाकी बचे हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी OneRankOnePension Revision के संदर्भ में। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।